Problems को बाय और happiness को हाई में मैं इला अपने सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ। अगर ये सवाल पूछा जाए कि हमें जिंदगी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या लगता है, तो अधिकतर लोग ये जवाब देंगे रिलेशनशिप, यानी रिश्ते। चाहे ये रिश्ता कोई भी हो, पति पत्नी का, सास बहू का, माँ बेटी का, ये रिश्ते जितने मधुर होते हैं उतने ही नाजुक डोर से भी बंधे हुए होते हैं। तो इनको संभालना हमारा कर्तव्य हो जाता है और एक चैलेंज बन जाता है। तो इसी के बारे में बात करते हैं सिस्टर तृप्ति से। ओम शांति सिस्टर तृप्ति।
Om Shanti.
Sister Trupti, तो ये रिश्ते क्या हैं, रिलेशनशिप क्या है और हमें इन्हें कैसे सींचना चाहिए?
Man is a social being. Relationships, रिश्ते, यह जितना अहम हिस्सा है हमारी जिंदगी का, उतना ही कॉम्प्लेक्स और उतना ही जटिल होता जा रहा है। कोई भी संबंध हो, कोई भी रिलेशनशिप हो, पेरेंट चाइल्ड का, टीचर स्टूडेंट का, बॉस सबॉर्डिनेट का, कोई भी संबंध हो, उन सभी संबंधों में कहीं ना कहीं टकराहट सी नजर आने लगी है। अगर हम अपने संबंधों के बारे में ही विचार करें, अपने संबंधों को ऑब्जर्व करें, तो हमें भी ऐसे काफ़ी एरियाज नजर आएंगे जहां इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, जहां बदलाव की ज़रूरत है। और जब हम कहते हैं बदलाव, चेंज, माना या तो सामने वाले को बदलना होगा या फिर मुझे बदलना होगा हमारी रिलेशनशिप को, हमारे संबंध को मधुर बनाने में। तो जैसे कि हमने देखा, सामने वाले को बदलना, सामने वाला एक एक्सटर्नल फैक्टर है। सामने वाले को बदलने की हम कितनी भी कोशिश करें तो हमने यह देखा कि हम इस कोशिश में कामयाब नहीं होते हैं। आज तक हम क्या करते आए हैं, किसी भी रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो, पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो या फिर दो फ्रेंड्स के बीच में प्रॉब्लम हो या फिर दो कलीग्स के बीच में प्रॉब्लम हो, और अब अगर हम गलती को देखने जाएं तो हमें गलती हमेशा सामने वाले में नजर आती है। और तब हमारे मन में क्या आता है? सामने वाला ऐसा ही है, वह गुस्सैल है, वह चिड़चिड़ा है, उसे अपने गुस्से पर काबू पाना होगा, उसे अपनी चिड़चिड़ाहट पर काबू पाना होगा। माना अभी तक हम यह सोचते थे कि अगर किसी को बदलना है तो वह सामने वाले को बदलना होगा, लेकिन अब हम बात कर रहे हैं बदलाव की, और जब हम बदलाव की बात कर रहे हैं तो स्व परिवर्तन की बात कर रहे हैं। कोई भी सिचुएशन हो, कैसा भी एनवायरनमेंट हो, अगर हम अपने बुद्धि में यह बिठा लें कि गलती सामने वाले की नहीं, कहीं ना कहीं गलती मेरी है। अगर कोई सोर्स है किसी मिस्टेक का तो वह सोर्स मैं हूँ, क्योंकि मैं किसी भी सिचुएशन को किसी भी डायरेक्शन में बदल सकती हूँ। या तो उस सिचुएशन को एक नेगेटिव मोड़ दे सकती हूँ या फिर उसे एक positive thought, loveful thought create करके उस संबंध को एक पॉजिटिव मोड़ दे सकती हूँ।